Chapter nine ledger. Meaning of ledger. देखिए, लेजर को समझने के लिए पहले जर्नल को समझना बहुत ज़रूरी है। लेजर तभी हो सकता है जब जर्नल को हमने समझा होगा। देखिए, मीनिंग ऑफ लेजर। लेजर क्या है? Transaction are recorded in the journal and thereafter they are posted to the relevant account. The ledger all the account put together make a ledger. देखिए, ट्रांजैक्शन को uh, मैंने आपको सबसे पहले बताया था कि सबसे पहले तो हम ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करते हैं जर्नल में, मतलब जर्नल में लिखते हैं, जैसे कि कैश से रिलेटेड या परचेज से रिलेटेड जितनी भी ट्रांजैक्शन है या आइटम है उनको हम जर्नल में रिकॉर्ड कर लेते हैं। और जब जर्नल और जब जर्नल से उठा उठा कर उनके स्पेसिफिक अकाउंट में हम उन चीज़ों को लाते हैं, तो जैसे कैश से रिलेटेड जितनी भी ट्रांजैक्शन है कैश अकाउंट में, और परचेज से रिलेटेड जितने भी ट्रांजैक्शन है उनको परचेज अकाउंट में, मतलब जितने भी ट्रांजैक्शन हैं उनको अलग-अलग अकाउंट में ट्रांस उनको अलग-अलग अकाउंट में ट्रांसफ़र कर देते हैं कर देते हैं। तो उन अकाउंट को हम क्या कहते हैं? लेजर कहते हैं। ठीक है, ये लेज़र को हम अलग नाम से भी बोल सकते हैं, जैसे कि इसको हम बुक्स ऑफ फाइनल एंट्री भी बोलते हैं और इसको प्रिंसिपल बुक भी कहते हैं। फीचर्स ऑफ लेजर, लेजर्स के फीचर्स क्या हैं? फर्स्ट है आपका जो लेजर जो प्रिपेयर होता है वो जर्नल से प्रिपेयर होता है। मैंने आपको बताया था कि जर्नल को पढ़ना बहुत ज़रूरी है लेजर से पहले। तो जो लेजर प्रिपेयर होता है वो जर्नल से होता है, और लेजर जो शो करता है वो करंट बैलेंस को शो करता है। जितने भी अकाउंट होते हैं वो करंट बैलेंस को शो करते हैं। थर्ड है आपका जो लेजर, जो ट्रायल बैलेंस और फाइनल अकाउंट प्रिपेयर होता है वो लेजर से ही होता है। जैसे जर्नल एंट्री से प्रिपेयर होता है लेजर, ऐसे ही लेजर से प्रिपेयर होता है trial balance and final account. Fourth है आपका जो लेजर अकाउंट है उसको समराइज़ करते हैं, उसमें समराइज़ करते हैं, वो समराइज़ किया जाता है वो ट्रांजैक्शन के बेस पर। जैसे अकाउंट से रिलेटेड जितनी भी ट्रांजैक्शन है या लाइबिलिटी से या इनकम से रिलेटेड जितनी भी ट्रांजैक्शन है वो एक अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं, और उन अकाउंट्स उन अकाउंट्स ऑफ ग्रुप को ही हम क्या कहते हैं, लेजर कहते हैं। देखिए नेक्स्ट है आपका format of ledger account. Ledger account का फॉर्मेट ये इस तरीके से है। उसमें बॉक्स होंगे आपके, सबसे फर्स्ट कॉलम है आपका डेट, सेकंड है पर्टिकुलर, थर्ड है जेएफ, फिर अमाउंट, फिर दोबारा से date, particular, JF, amount. एक साइड डेबिट साइड होगी और एक साइड क्रेडिट साइड होगी। Left side debit side and credit side and right side credit side. ठीक है, इसमें कोई भी इसका जो है नेम ऑफ the account होगा, सेल्स अकाउंट या कुछ भी वेजेज अकाउंट भी हो सकता है या सैलरी अकाउंट भी हो सकता है, कुछ भी अकाउंट हो सकता है। ठीक है, उसका फॉर्मेट इस तरीके से बनेगा। देखिए पोस्टिंग आपको मैंने बताया था कि जर्नल से जर्नल से हम जितनी भी ट्रांजैक्शन है वो ट्रांसफ़र करते हैं, उनके ट्रांसफ़र का जो प्रोसेस है वो जिस भी अकाउंट मतलब लेज़र में करते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं, पोस्टिंग करना कहते हैं, ठीक है। जैसे कि एग्जांपल मैं आपको बता दूं, एक एग्जांपल ले लेते हैं कैसे हम लेजर प्रिपेयर किया करते हैं। First January 2019 salary paid to employ, ऐसे एक ट्रांजैक्शन मिलेगी आपको, ऐसे इस तरीके की बहुत सारी ट्रांजैक्शन मिलेगी। पहले मैं फर्स्ट एक ट्रांजैक्शन को करके बताता हूँ। Salary paid to employ first January 2019 को टेन थाउजेंड। देखिए सैलरी पेड की एम्प्लॉय को मैं आपको एक बात बता दूं कि जितनी भी आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, जो भी आप अपने को आप एक बिजनेस का ओनर मान के चलेंगे, ठीक है, तभी आप वर्क करोगे, ठीक है। Salary paid to employ, employ को सैलरी पेड की हमने टेन थाउजेंड, तो इसकी जो जनरल बनेगी, मैंने आपको पहले जनरल से बनते हैं ना लेजर, तो पहले जनरल बता दूं। तो एम्प्लॉय को सैलरी पेड की तो एंट्री क्या बनेगी, salary account debit to cash. मैंने आपको बताया था कि सैलरी कैसे अकाउंट डेबिट में होगी, डेबिट में क्यों आई और कैश क्रेडिट में क्यों आया, ये मैं आपको पहले वीडियो में बता चुका हूँ। तो salary account debit to cash इसकी जो है जनरल एंट्री बनेगी टेन थाउजेंड और टेन थाउजेंड क्रेडिट साइड, ठीक है। इसकी आपकी डेट यहाँ पर हमने मेंशन कर दी है। और अब इससे मैं लेज़र बनाऊंगा, तो लेज़र का मैंने आपको फॉर्मेट बताया था इस तरीके का। तो लेज़र अकाउंट बनाऊंगा, दो के लेज़र अकाउंट बनेंगे, सैलरी का और कैश का, ठीक है। तो जैसे कि ये है सैलरी का एक लेज़र है, फॉर्मेट मैंने आपको बताया था, और एक कैश का लेज़र बनाया है, ठीक है। जितनी भी जनरल एंट्री होंगे उससे रिलेटेड जितने भी अकाउंट होंगे वो सबके स्पेसिफिक अकाउंट बनेंगे। जैसे इसमें, जैसे इस जनरल में दो ही अकाउंट थे, सैलरी और कैश अकाउंट, ऐसे ही मैंने दो आपके सेपरेट अकाउंट बनाए, सैलरी और कैश अकाउंट। तो जैसे कि सैल ये कैसे बनाया जाएगा लेजर, मैं आपको बता दूं। मैं आपको एक बात और बता दूं, ये इधर की साइड जो लिखोगे वो टू करके लिखोगे और इधर की साइड जो लिखोगे आप बाय करके लिखना है। जैसे कि सैलरी है, मैं आपको रिकॉर्ड करना बता दूं, salary account debit to cash account. तो मैं सैलरी का लेजर बना रहा हूँ, ठीक है, सैलरी अकाउंट बना रहा हूँ। तो सैलरी का अकाउंट कैसे बनेगा, सैलरी डेबिट में है, ठीक है, तो इसका अमाउंट जो है टेन थाउजेंड कहाँ जाएगा, डेबिट साइड, और डेबिट साइड इधर की साइड है, तो टेन थाउजेंड मैंने डेबिट साइड राइट कर दिया। लेकिन यहाँ पर जो नाम आएगा वो उसका अपोजिट नेम होगा, और इसका अपोजिट नेम क्या है, टू कैश, मतलब उसके पीछे का रीज़न क्या है, सैलरी के पीछे के रीज़न क्या है, टू कैश। तो उसका जो अपोजिट नेम होगा वो ही आपको यहाँ पर रखना है, ठीक है, आपकी डेट रखनी है। अब नेक्स्ट क्या है आपका, salary account debit to cash. अब कैश का हमें लेजर बनाना है, कैसे बनाएंगे, कैश अकाउंट, ठीक है। तो कैश कहाँ पर है, क्रेडिट साइड है, ठीक है, टेन थाउजेंड, तो टेन थाउजेंड जो अमाउंट आएगा वो क्रेडिट ही साइड आएगा, ठीक है, टेन थाउजेंड। बट उस जो नेम आएगा उसके सामने वो अपोजिट नेम आएगा, उसका अपोजिट नेम क्या होगा, कैश का अपोजिट नेम क्या है, सैलरी। तो यहाँ पर हम मैंने सैलरी अकाउंट, और मैंने आपको बताया था इधर हम जब कोई भी राइट करते हैं तो बाई करके करते हैं, और इधर हम कुछ भी राइट करेंगे जैसे उसमें क्या है टू करके करेंगे, ठीक है।
ठीक है स्टूडेंट्स, तो ऐसे हमें लेजर प्रिपेयर करना है। Thank you student.